राज के माध्यमिक पडशाला सुम्रिधार स्राजतू, जीला मंडे, तुमाचर प्रदेश, कि इस E-PTM, Electronic Parents Teacher Meeting, में आप सब का स्वागट है, आरदी का बिननना है. जैसा कि हम सभी को भीजित है कि पिछले 3-4 में हिनों से जो क्रोना मां हमारी COVID-19 चला हुआ है, इसके मेदे नजर देखते हुए हमारी शिक्षापनाली लगभग पूरे ठीके से टैस्नेस हुई है. सरकार के अथक प्रियास्तों से जो हर घर पार्ट चला बाला जो एक नया प्लान काड़ा हुआ है, उसका हम स्वागत करते हैं, जिसके लिए हमारे शिक्षाप भाके सभी करमचारी अपनी पूरी मेंत कर रहे हैं, उसके लिए मैं आप सभी को साथ उबादेना चाहता हूँ मेरे वेटा अभी शिक्स्त क्लास में एडमिशन ऑनलाइन ही की है, तो आप लोगों का स्योग बहुत बढ़ी रहा है, कोबिन डाइंटीन महामारी के दुरान भी जो भी टीचिंग मिटीरियल हमारे को दे जाते हैं, वो काफी काबिल तारिफ है, इस परकार का जो प्रयास स लेकिन बच्चे धीरे धीरे अभ्यास्त हो रहे हैं, फिर भी जो एक रियर टीचिंग होती है, क्लास रूम की टीचिंग होती है, उसके एडमिश में ये टीचिंग उतनी सातक तो नहीं है, तो मेरा मानना ये है कि आने वाले समय में लगवग एक मीने के बाद 1 सब्टेंब थे, थैंक यू सर। मैं यही चाहती हूँ कि हमारा स्कूल अगले मिने तक खुल जाए, जो भी हमारे सिरकार का आदेश है, कि हमारा बच्चे सोचल डीटरस्टिंग में रहें, ताकि हमारा बच्चा स्कूल में पड़े, जो भी वीडियो आती है, उनको देख करके पहले उनको सुनते हैं, मैं दिना नाथ चाहती हूँ, मेरी बेटी, इसी सतर में मैं निशीत रूप से प्रवापित हूँ है, लेकिन इसके बाब तो सरकार ने हर घर पार्ट शाला का जो कारेकम जला है जिससे जो हमारी घर में जो बारा बजे का जो में हमारी घर में पार्ट शाला बनी है और इसके माधिम से अध्यापकों के द्वारा जो रोचक रोचक वीडियो और बर्क शिर्ट के माधिम से बच्चों को शिक्षिन सम प्रवाइड की जाती है वो निशी तुरूप से काबले तारिफ है और इस वर्कशीट और बीटियों को देखर के मेरी बेटी प्रदी दिन अपना होंबर्क करती है और जो क्लास का जो बड़ से ग्रूप बना हुआ है उसके माध्यम से अपने होंबर्क को अध्याकों को और जहां भी बेटी को समस्य आती है और उस समस्य का समधान अध्यपकों के द्वारा किया जाता है इसके लिए मैं अध्यपक का बहुत-बहुत अभारी और स्वागत करता हूँगी वे कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए बच्चों को सियो करता है और इसके बाप जूद मे मेरा जो एक बैक्ती के तरह है मेरी बैक्ती के तरह यह है कि जहां स्टेंद कम है 25 से कम है वहां स्कोल खोल दिये जाने चाहिए और सोचल डिस्टेंसी का पालन करते हुए बच्चे स्कूल में सोचल डिस्टेंसी का पालन करने हुए करते हैं का पालन करते हुए पार्शनों आपको खोल लिये जांगे चाहिए, यह मेरी व्यक्तिकत रहा है, नहीं बाद सर्थ